Hello friends, welcome to Star Study Point. दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करेंगे पॉलिटेक्निक परीक्षा 2019 के बारे में। जो विद्यार्थी परीक्षा देना चाहते हैं दोस्तों, उन सभी छात्रों के लिए यहाँ पे हम फिजिक्स से रिलेटेड काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आए हैं। ये वर्क एनर्जी एंड पावर से रिलेटेड क्वेश्चन है सभी, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, किसी न किसी ईयर में पूछे भी जा चुके हैं सारे क्वेश्चन। यहाँ पे देखिए बिहार पॉलिटेक्निक, झारखंड पॉलिटेक्निक, फिर यहाँ पे बिहार पॉलिटेक्निक, ये सारे जितने भी क्वेश्चन है ये किसी न किसी ईयर में पूछे जा चुके हैं। तो इसलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि पूरा वीडियो को जरूर देखें, ठीक है, ताकि आपको पता चल जाए कि किस तरह के लेवल रहते हैं एग्जाम में। यहाँ पे हम लोग 20 से 25 क्वेश्चन करेंगे, तो बने रहिएगा दोस्तों लास्ट तक इस वीडियो पे। और इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए। अभी तक चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे जो लाल रंग में सब्सक्राइब बटन है उसको दबा दीजिए। दबाने के साथ एक छोटा सा घंटा आएगा, उसको भी दबा देना, ताकि जैसे हम कोई वीडियो लेकर आओ पॉलिटेक्निक से रिलेटेड तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। और जल्द ही केमिस्ट्री एंड मैथमेटिक्स का भी लेकर आने वाला हूँ, ये फिजिक्स का है। और एक प्लेलिस्ट मैं आप लोगों को बना दूंगा चैनल में, तो जाके देख लेना, वो मैं शेयर भी कर दूंगा आपके चैनल पे। देखिए पहला क्वेश्चन है कि डायनेमो का प्रयोग कहाँ किया जाता है। देखिए झारखंड पॉलिटेक्निक टेस्ट 2006 और 2008 में पूछा जा चुका है इस तरह का क्वेश्चन। डायनेमो का प्रयोग कहाँ किया जाता है, ये सभी क्वेश्चन जो टेंथ लेवल का रहता है दोस्तों, क्योंकि टेंथ लेवल पर ही थोड़ा सा स्टैंडर्ड लेवल रहता है टेंथ का ही। जो लोग अच्छे से पढ़ाई करेंगे वो आराम से निकाल सकते हैं पर एग्जाम। डायनेमो का प्रयोग कहाँ किया जाता है, यानी डायनेमो का प्रयोग क्या होता है, ठीक है। तो ये होता है दोस्तों, जानते होंगे कि यांत्रिक ऊर्जा को जो है विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है, डायनेमो कहलाता है, ठीक है। डायनेमो का कार्य क्या है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करना। तो एक का डी हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर। दो नंबर है कि निम्नलिखित में से किसका प्रयोग एक सोलर सेल को बनाने में नहीं किया जा सकता है। तो सोलर सेल को बनाने में जो है प्लेटिनम का जो प्रयोग नहीं किया जा सकता है, ये आप लोग शायद पढ़े होंगे, जो लोग नहीं पढ़े हैं तो वो याद रख लो कि सोलर सेल को बनाने में जो है वो प्लेटिनम का प्रयोग नहीं किया जाता है। सिलिकॉन, जर्मेनियम, गैलियम का प्रयोग होता है, लेकिन प्लेटिनम का प्रयोग जो है नहीं किया जाता। दो का यहाँ पे राइट आंसर सी हो जाएगा। तीन नंबर है कि जब एक दिए गए कार्य को पूरा करने के में लिए गए समय में वृद्धि होती है। तो इस क्वेश्चन का जवाब देने से पहले मैं आप लोगों से पूछना चाहूँगा कि कार्य का फार्मूला जानते हो दोस्तों? सॉरी, यहाँ पे क्या पूछा जा रहा है, हाँ शक्ति, ठीक है। क्यों शक्ति का फार्मूला जानते हो, पावर का, तो पावर बराबर क्या होता है, वर्क बाय टाइम। परिभाषा क्या होता है, कार्य में क-, कार्य करने की दर को हम शक्ति कहते हैं। तो यानी P बराबर होता है, ठीक है, W बटा T। जब T यहाँ पे दिया गया कि जब समय में वृद्धि होती है, ठीक है, जब हम T में वृद्धि करेंगे तो ऑटोमेटिक ये P घटेगा। P क्या है, शक्ति है, तो शक्ति में क्या होगा दोस्तों, ह्रास, क्योंकि ये इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, देख, देख रहे हैं।
ठीक है, तो यहाँ पे P अगर टाइम बढ़ेगा तो ये P घटेगा, अगर टाइम घटता तो ये P बढ़ता। तो इस तरह से दो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। यहाँ पे समय में वृद्धि बोला जा रहा है तो ये होगा शक्ति में ह्रास होता है, तो तीन का यहाँ पे राइट आंसर आपका बी हो जाएगा, शक्ति में ह्रास जब समय को बढ़ाया जा रहा है। देखिए यहाँ पे चार नंबर क्वेश्चन है कि एक किलो वाट किसके बराबर होता है। तो एक किलो वाट जानते होंगे एक हज़ार वाट के बराबर, लेकिन एक हज़ार वाट जो होता है वो कितने हॉर्स पावर के बराबर होता है। यहाँ पे पूछा जा रहा है कि हॉर्स पावर में ऑप्शन दिया है, तो जानते होंगे दोस्तों एक एच पी बराबर यानी one horse power equal to होता है सात सौ छियालीस वाट। ये भी कई बार पूछे जा चुके हैं, इसको भी याद रख लेना। एक हॉर्स पावर बराबर होता है सात सौ छियालीस वाट। तो यहाँ पे सात सौ छियालीस वाट दिया गया है, तो इसी को हम एक हज़ार वाट अगर करेंगे, ठीक है, तो ये कितना हॉर्स पावर होगा। तो इसका जो आप वैल्यू निकालोगे एक एक नियम के अनुसार, तो ये हो जाएगा one point three zero H P horse power, ठीक है। चार का यहाँ पे राइट आंसर ये हो जाएगा, निकाल सकते हो आप लोग। एक हज़ार वाट मतलब सात सौ छियालीस वाट, ऐसे निकालना, सात सौ छियालीस वाट बराबर है एक एच पी, तो एक हज़ार वाट बराबर कितना होगा, ठीक है, तो ये हो जाएगा एक हज़ार, ठीक है, और गुने वन बटा सात सौ छियालीस हो जाएगा, तो इससे भाग दोगे तो निकल जाएगा। देखिए पाँच नंबर है कि यदि एक पिंड का संवेग यानी मोमेंटम दो गुना हो जाता है तब गतिज ऊर्जा क्या होगा। देखिए इस सवाल का जवाब आप लोग कैसे निकाल सकते हो। संवेग बराबर क्या होता है, मास गुने वेलोसिटी, और गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला क्या होता है, हाफ एम we square, ठीक है। तो कैसे करेंगे, यदि संवेग को हम दोगुना कर देते हैं दोस्तों तो गतिज ऊर्जा जो है वो चार गुना हो जाता है, ठीक है। चार गुना आप लोग निकाल सकते हो। संवेग को दोगुना करना मतलब एम वी को जो है दोगुना करना, और ऐसे भी निकाल सकते हो आप लोग। एक और फार्मूला होता है पी स्क्वायर बटा टू एम पे, ठीक है, इससे भी आप लोग निकाल सकते हो। तो ये चार गुनी हो जाएगी, यहाँ पे पाँच का डी आप लोग निकाल सकते हो दोस्तों। इस तरह से देखिए जैसे करना क्या है इसको, देखिए एक तो हाफ एम we square रहने देना और दूसरा हाफ एम we square को लेना, तो इसमें दो से गुना कर देना, ठीक है, तो टू एम we square हो जाएगा। उसके बाद यहाँ से वृद्धि निकालना चाहोगे तो कितनी ऊर्जा जो है वो हो जाएगी गतिज ऊर्जा, तो वो चार गुनी हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पे दो टू जो है वो फोर मतलब दो का स्क्वायर करेंगे तो ये फोर हो जाएगा, ठीक है, और ये सभी बाकी कट जाएंगे, तो यहाँ पे चार गुनी हो जाएगी, आप लोग निकाल सकते हो, पाँच का डी हो जाएगा। छः नंबर है कि अंतरिक्ष में रॉकेट में गतिशील व्यक्ति में कौन सा ऊर्जा होता है। यहाँ पे पूछा जा रहा है दोस्तों कि अंतरिक्ष में रॉकेट में गतिशील व्यक्ति में कौन सा ऊर्जा होता है, तो ये होता है दोस्तों आपका गतिज ऊर्जा, ठीक है, क्योंकि अंतरिक्ष में जो गतिशील व्यक्ति होगा उसमें ऑटोमेटिक है दोस्तों कि गतिज ऊर्जा होगी यहाँ पे, तो छः का बी हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है सात नंबर की कमानीदार घड़ी में संचित ऊर्जा है, तो कौन सा ऊर्जा है दोस्तों कमानीदार घड़ी में? तो ये है दोस्तों आपका स्थितिज ऊर्जा, ठीक है, सात का सी हो जाएगा स्थितिज ऊर्जा। कमानीदार घड़ी में जो संचित ऊर्जा होती है, यानी ऊर्जा जो होती है घड़ी में जैसे घूमते रहता है तो वो स्थितिज ऊर्जा रहता है उसमें, इसके बाद ही कुछ मतलब वर्क करता है उस पर, तो ये स्थितिज ऊर्जा का उदाहरण है कमानीदार घड़ी। देखिए आठ नंबर है कि एक गतिशील पिंड में आवश्यक रूप से नहीं हो सकती, क्या नहीं हो सकती? तो एक गतिशील पिंड है अगर आवश्यक रूप से उसमें नहीं हो सकती है तो वो है आपका स्थितिज ऊर्जा। भाई गतिशील है उसमें वेग होगा, संवेग होगा, गतिज ऊर्जा होगा, उसमें स्थितिज ऊर्जा कहाँ से हो पाएगी दोस्त? क्योंकि यहाँ पे गतिशील पिंड पूछा जा रहा है कि गतिशील पिंड में है कोई भी वस्तु तो वो आवश्यक रूप से उसमें क्या नहीं होगा, तो वो स्थितिज ऊर्जा नहीं होगा, तो यहाँ पे आठ का डी हो जाएगा राइट आंसर आपका। नौ नंबर है कि हवा द्वारा ग्रहित ऊर्जा है, तो हवा द्वारा जो ग्रहित ऊर्जा यानी हवा में कौन सा ऊर्जा है, तो वो होता है दोस्तों आपका गतिज ऊर्जा, क्योंकि उसमें हवा में गति होती है, ठीक है, नौ का ये हो जाएगा गतिज ऊर्जा। दस नंबर है कि घूर्णन द्वारा किया गया कार्य होता है, तो घूर्णन द्वारा जो किया गया कार्य होता है दोस्तों वो होता है आपका हमेशा ऋणात्मक, ठीक है, शून्य या धनात्मक ये होता है, कभी ऋणात्मक होता है, शून्य या धनात्मक हो सकता है। तो यहाँ पे दस का सी हो जाएगा घूर्णन द्वारा किया गया कार्य, ठीक है, ऋणात्मक भी होगा, शून्य भी होगा, धनात्मक भी होगा, तो ये दस का सी हो जाएगा। ग्यारह नंबर है कि एक समान व्यक्ति की शक्ति होती है, यानी शक्ति अपना लोग को देखिए यहाँ पे हॉर्स पावर में बताना है आपको, तो हॉर्स पावर में आपको बताने के लिए यहाँ पे राइट आंसर है जो इसका, ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है वो है जीरो दशमलव जीरो पाँच से zero point one horse power. इसको अगर वाट में आप लोग बदलोगे तो आप लोग निकाल सकते हो कि एक हॉर्स पावर बराबर होता है, मतलब रेंज पूछा यहाँ पे रेंज दे दिया है तो इसलिए वाट, वाट में भी आपको रेंज में ही बताना होगा। जीरो पॉइंट जीरो फाइव को वाट में बदल देना है, फिर zero point one H P को वाट में बदल देना है, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग निकाल सकते हो, जैसे मैंने आप लोग को पिछले क्वेश्चन में बताया भी था। तो यहाँ पे ग्यारह का सी हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए आप लोग को देखिए zero point zero one H P दिया गया, ये नहीं मार देना, ये जीरो पॉइंट जीरो फाइव से zero point one H P तक होता है। आप लोग ये तो गलती ही मार दोगे क्योंकि जीरो पॉइंट फाइव बड़ा है तो ये उल्टा हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे ग्यारह का सी हो जाएगा। बारह का जो वाट सेकेंड मात्रक है, किसका वाट सेकेंड जो है मात्रक है वो किसका है, तो वो जो होता है दोस्तों शक्ति का वाट सेकेंड मात्रक होता है, ठीक है। वाट सेकेंड जो है किसका मात्रक होता है, वो होता है आपका शक्ति का, तो यहाँ पे बारह का ए हो जाएगा।
तेरह नंबर जो क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पे पूछा जा रहा है कि यदि किसी पिंड को एफ बल डी दूरी से विस्थापित करता है, यदि वह विस्थापन बल की दिशा में थीटा कोण पर हो तो किया गया कार्य। देखिए डब्लू का फॉर्मूला पूछा जा रहा है, आप लोग पढ़े भी होंगे दोस्तों, टेंथ क्लास में ये फॉर्मूला है कि डब्लू बराबर एफ एस कॉस थीटा होता है। तो यहाँ पे एफ एस जो होता है वहाँ पे दूरी होता है और डी डी भी निरूपित करते हैं विस्थापन के लिए। तो यहाँ पे तेरह का जो है राइट आंसर आपका सी हो जाएगा, एफ सी कॉस यानी एफ डी कॉस थीटा, ठीक है, ये आपका फॉर्मूला ही होता है और यहाँ पे मतलब जो परिभाषा दे चुका है इसका, तो यहाँ पे तेरह का सी। चौदह नंबर है कि घूर्णन करती एक गोल मेज पर अचानक एक लड़का आकर बैठ जाता है, तो निम्नलिखित में से क्या संरक्षित रहेगा। देखिए ये काफ़ी बार पूछा जा चुका है क्वेश्चन। एक घूर्णन कर रही है दोस्तों, ठीक है, घूर्णन कर रहा है यहाँ पे, और वो मेज जो घूर्णन कर रहा है उस पर एक लड़का अचानक आकर बैठ जाता है, ठीक है, तो क्या होगा उसमें, तो उसमें जो होगा दोस्तों वो होगा उसको कोणीय संवेग उसमें संरक्षित रहेगा, ठीक है, कोणीय संवेग जो होगा उसका ओमेगा वो संरक्षित रहता है, यानी ठीक है, तो यहाँ पे चौदह का सी हो जाएगा राइट आंसर, कोणीय संवेग। पंद्रह नंबर है कि स्वतंत्रता पूर्वक गिरती हुई वस्तु की क्या होती है, स्वतंत्रता पूर्वक यानी फ्री होकर जो कोई कोई भी वस्तु गिरती है तो उसमें क्या होता है दोस्तों, उसमें जो होता है आपका वो गतिज ऊर्जा बढ़ती जाती है और स्थितिज ऊर्जा घटती जाती है। मान लीजिए आप किसी भी वस्तु को ऊपर से छोड़ते हो दोस्तों तो उसमें गतिज ऊर्जा जो बढ़ने लगता है और स्थिति ऊर्जा घटने लगता है, ठीक है। जैसे ही कोई भी वस्तु को हम नीचे गिराते हैं तो तेज़ी से, काफ़ी तेज़ी से नीचे गिरती है तो उसमें गतिज ऊर्जा जो बढ़ बढ़ने लगता है और स्थिति ऊर्जा घटने लगता है। तो यहाँ पे पंद्रह का सी हो जाएगा राइट आंसर। देखिए सोलह नंबर है कि निम्नलिखित में से कौन सी आकृति में किया गया कार्य अधिकतम होगा, ठीक है, पिंड धरातल पर एस दूरी तय करता है। यहाँ पे आप लोग को निकालना होगा कार्य, क्योंकि सभी का फोर्स दिया गया है, ठीक है, और दूरी भी जो है सेम है, लेकिन यहाँ पे जो कोण जो है मतलब थीटा जो है वो बदलता गया है। तो क्या होता है फार्मूला, डब्ल्यू बराबर होता है एफ डी कॉस थीटा होता है। तो यहाँ पे कॉस थीटा का मान जानते होंगे दोस्तों कि जितना, क्योंकि कॉस जीरो वन होता है, जितना कम रहेगा उतना ज़्यादा होगा डब्ल्यू का मान। तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है, तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों कि ये कॉस जीरो और कॉस 180 डिग्री का मान बराबर होता है, ठीक है। तो यहाँ पे 16 का डी राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये 180 डिग्री या फिर जीरो डिग्री बोल सकते हो उसको। तो कॉस जीरो का मान होता है वन, ठीक है, कॉस तीस डिग्री का मान रखेंगे तो वन से कम ही होगा वहाँ पे, और यहाँ पे अगर पैंतालीस degree one by root two हो जाता है और कॉस साठ degree root three by two हो जाता है, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग इसका जो वैल्यू निकालोगे तो ये हो जाएगा डब्लू बराबर एफ एस कॉस थीटा होता है या एफ डी कॉस थीटा। तो कॉस थीटा का मान जितना ज़्यादा होगा वहाँ पे उतना जो है कार्य का अधिकतम मान होगा। तो यहाँ पे सोलह का डी राइट आंसर हो जाएगा आपका। ठीक है, सत्रह नंबर देखते हैं दोस्तों, यहाँ पे पूछा जा रहा है। ठीक है, सत्रह नंबर जो पूछा जा रहा है यहाँ पे कि माइक्रोफोन में किस प्रकार की ऊर्जा का, किस ऊर्जा में जो है रूपांतर रूपांतरण होता है। माइक्रोफोन, माइक्रोफोन को आप लोग जानते होंगे दोस्तों, माइक्रोफोन। तो माइक्रोफोन में क्या होता है, ध्वनि ऊर्जा को जो है विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। ध्वनि ऊर्जा जो है वो विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित हो जाता है। तो यहाँ पे सत्रह का बी हो जाएगा, ये लुसेंट में या फिर आपके बुक में ही दिया गया है क्वेश्चन। अठारह नंबर क्वेश्चन है कि एक ग्राम एवं चार ग्राम के दो पिंड समान गतिज ऊर्जा से गतिशील है तो उनके संवेग का अनुपात क्या होगा। ठीक है, गतिज ऊर्जा से गतिशील है, पूछा जा रहा है कि एक ग्राम और चार ग्राम के दो पिंड, तो जानते होंगे तो, तो एम भी स्क्वायर होता है। ठीक है, तो यहाँ पे संवेग का अनुपात पूछा जा रहा है। तो आप लोग यहाँ से क्या करोगे दोस्तों, तो देखिए दोस्तों अठारह नंबर जो बनाएंगे आप लोग, तो देखिए इसका जो बनाने का तरीका है कि हाफ एम we square एक फार्मूला जानते होंगे, और क्या बोलता है कि एम वन इसको मान लीजिए और एक एम टू मान लीजिए। ठीक है, M two V two square, तो ये we one और we to बराबर है, यहाँ पे सिर्फ बदल बदला है वो एम और यहाँ पे एम वन और एम टू। एम वन का मान है एक ग्राम और एम टू का है चार ग्राम। तो इसका जब आप निकालोगे वैल्यू दोस्तों तो we one बट्टा, देखिए we one we one बराबर आ जाएगा टू we to आ जाएगा। ठीक है, इस तरह से आएगा जाएगा। तो आपको इसका अनुपात निकाल लेना है we one बटा we to का, तो कितना आ जाएगा, we one का मान आ जाएगा, ठीक है, दो और we to का मान आ जाएगा वन। ठीक है, तो कितना आया था दोस्तों, we to का मान जो है वन आ गया था और we one बराबर दो आ गया था और we to बराबर वन आ गया था। तो इस तरह से आप लोग निकाल सकते हो इसका we one और we to. तो और एम का मान आप लोग को पता ही है दोस्तों कि यहाँ पे एक और चार दिया गया है, तो इसका संवेग का मान निकाल सकते हो। संवेग बराबर होता है पी बराबर एम भी होता है। ठीक है, तो एम भी तो V M one V one उसके बाद एम टू we to करके, तो यहाँ पे दो अनुपात जो है यहाँ पे इसको जो आप लोग निकालोगे दोस्तों तो ये हो जाएगा एक अनुपात दो। मैं निकाल के दिखाता हूँ एक बार। हाँ तो दोस्तों इस तरह से आप लोग निकाल सकते हो इसको, जैसे मैंने आप लोग को बताया कि पी वन बटा पी टू निकालना है, यानी संवेग का पहला संवेग और दूसरा संवेग, क्योंकि मान मा, मास जो दिया गया है वो अलग अलग दिया गया है, एक ग्राम और चार ग्राम का। तो यहाँ पे एम वन we one बटा एम टू we to निकाल सकते हो, क्योंकि we one बटा और we to निकाल निकाल लिए थे हम। तो एम वन का मान यहाँ पे एक रखना और we one का मान दो रखना, एम टू का मान चार रखना और we to का मान वन रखना। तो यहाँ पे चार एक एक तो कट ही जाएगा, तो यहाँ पे दो और चार होगा, तो यहाँ पे दो दूनी चार, तो एक अनुपात यहाँ पे दो राइट आंसर हो जाएगा आपका। अठारह का जो है बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आप लोग निकाल सकते हो इस तरह से। उन्नीस नंबर है कि एम द्रव्यमान के एक कण का रेखीय संवेग यदि पी है तो उसकी गतिज ऊर्जा होगी। तो जानते होंगे दोस्तों गतिज ऊर्जा जब संवेग दिया रहता है तो उस उसके अनुसार क्या होता है, पी स्क्वायर बटा टू एम होता है, ठीक है। तो उन्नीस का बी, ये तो आपको फॉर्मूला ही दिया जाता है दोस्तों याद रखने के लिए टेंथ क्लास में, तो उन्नीस का यहाँ पे राइट आंसर बी हो जाएगा। देखिए बीस नंबर है कि एक मनुष्य पाँच किलोग्राम द्रव्यमान के एक पिंड को अपने हाथ में लेकर क्षैतिज समतल पर बीस मीटर चलता है तो मनुष्य मनुष्य द्वारा किए गए कार्य का मान है। तो देखिए इस तरह के क्वेश्चन अगर पूछता है दोस्तों, क्योंकि एक पिंड को अपने हाथ में लेकर क्षैतिज समतल पर बीस मीटर जो है चलता है तो वहाँ पे क्षैतिज दिया गया है, क्योंकि क्षैतिज है दोस्तों तो यहाँ पे कॉस थीटा का मान जो है वो हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे निकालोगे आप लोग तो यहाँ पे शून्य आ जाएगा, ठीक है। इसका राइट आंसर शून्य हो जाएगा। क्यों हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि वस्तु द्वारा तय किया गया विस्थापन का जो है मान वो शून्य हो जाता है और डी का मान यहाँ पे शून्य हो गया। जैसा कि हम जानते हैं कि डब्लू बराबर क्या होता है, एफ डी कॉस थीटा, तो यहाँ पे एफ का मान दिया गया है, मतलब निकालना है तो निकाल सकते हो। उसके बाद डी का मान जो है यहाँ पे शून्य दिया गया, क्योंकि यहाँ पे विस्थापन का मान जो है शून्य है, ठीक है। यहाँ पे बीस का डी राइट आंसर होगा। इक्कीस नंबर है दोस्तों कि ध्वनि ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा में बदलने वाला यंत्र है। देखिए मैं आप लोगों को पहले ही क्वेश्चन बताया था कि माइक्रोफोन जो है वो ध्वनि ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा में बदलता है। तो यहाँ पे इक्कीस का जो है राइट आंसर आपको बी हो जाएगा, ठीक है दोस्तों, बी माइक्रोफोन। बाईस नंबर है कि टेलीफोन से बातचीत करने में क्या होता है। तो टेलीफोन से जो बातचीत करने में होता है दोस्तों तो वो होता है आपका, यहाँ पे बता दो दोस्तों यहाँ पे कि बाईस का जो है राइट आंसर आपका ध्वनि ऊर्जा जो है यांत्रिक ऊर्जा के रूप में स्थानांतरित हो जाता है, ठीक है। ध्वनि ऊर्जा जो है वो यांत्रिक ऊर्जा के रूप में स्थानांतरित हो जाता है टेलीफोन में। तो यहाँ पे हम लोग जो क्वेश्चन किए हैं दोस्तों बाईस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जल्द ही लेकर आने वाला हूँ, बाईस से अधिक, क्योंकि वीडियो जो है यहाँ पे सोलह से सत्रह मिनट का हो चुका है, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।